परिशुद्ध पोशक तत्व उपलब्द कराने को परिशुद्ध पोशक तत्व प्रबंधन या प्रिसीजन यूट्रेंट मैनेश्मेंट कहते हैं इसके लिए कई उपकरण और तकनीके हैं जैसे ग्रीन सीकर, स्पाड मीटर या क्लोरोफिल मीटर और न्यूट्रेंट एक्सपोर्ट जैसे डिसीजन सपोर्ट सिस्टम लेकिन इन सभी में एक बहुत ही सरल, आसान, कम लागत वाला और बहुत व्यवहारी विकल्प है लीफ कल इसलिए गेहरा हरारंग यानि नाइट्रोजन की परयापतमात्रा और हलका हराहर ऻाणियान की मांग, यह एक बहुत ही हांडी यंद्र हैं जिसमें हलकी हरे रंग से गेहरे हरे रंग तक कई शेड़ होती हैं हरिशे की नीचे एक अंक दिया रहता है अब जगरधान की बात करें तो फसल लगबग 15-20 दिन की होती है तब हम Leaf Color Chart से रीडिंग लेना शुरू करते हैं और लगबग हर 7-10 दिन के अंतराल पर पुने इसकी रीडिंग ली जाती है यदि आपका खेत बहुत बड़ा हो तो आप 4-5 भागों में उसे बांट सकते हैं और हर भाग से कम से कम आपको 10 पतियों का चुनाव करना होगा जो रोग और कीटों से मुक्त हो और जो यंगर लीड या जो नई पति है उसका आपको चुनाव करना होता है लीव कलर चार्ट की रीडिंग लेने का सबसे सही समय होता है सुबह 7-8 बजे जब धूप ना हो और जब भी आप रीडिंग ले आप ध्यान रखे कि सूर्य का प्रकाश है वो सीधा आपके पति और लीव कलर चार्ट पर ना पड़े और यदि यहां आपकी पति का रंग है तो आपका स्कोर होगा साड़े तीन बास्मती किस्मों की यदि हम बात करें तो साड़े तीन या उससे कम की रीडिंग आती है वहीं यदि आपकी कोई संकर किस्म है या इंब्रेड लाइन्स आप लेते हैं तो चार या उससे कम का अगर स्कोर है दस में से 6 पत्यों का तो आपको करीब 35 kg नाइटोजन प्रती हेक्टेर की दर से उपलब्द कराना होगा देखिए इस समय पौधे पे और लीफ कलर चार्ट पे धूप नहीं आ रही यदि धूप में लेना भी पड़े आपको रिडिंग तो आप अपनी ही उससे उसको किसी चाया से कर लीजे तभी आप पत्ती का लीफ कलर चार्ट से मिलान कीजिए और हम देख रहे हैं कि ये बासम अगर हम परमपरागत तरीके से देखें तो एक नाइट्रोजन की मांग रहती है लेकिन लीफ कलर चार्ट के अधार पर यह भी मांग नहीं दिखा रहा तो हम इसके अंदर इस स्टेश पर अभी नाइट्रोजन की उपलबदता नहीं कराएंगे कई बार यह देखा गया है क प्तियां इन दोनों की बीच में कहीं मैच करती हैं उस परिसिती में आप इन दोनों अंग का ओसट भी कर सकते हैं जो शोध हमने किये हैं उसमें पाया गया है कि यदि आपका जो परमपरागत रोपाई वाला धान है तो उसमें आप 15 दिन के आसपास फिर 45 दिन के आसपास और करीब 60-65 दिन पर Leaf Color Chart की रीडिंग जरूर लिजे। वहीं यदि अगर आपका DSR या धान की सीधी बुवाई का खेत है, तो आप करीब 20-25 दिन पर 45 दिन के आसपास और फिर 60-65 दिन के आसपास Leaf Color Chart की रीडिंग जरूर लिजे। और मांग के आधार पर आप नाइटरोजन को उपलब्द करा सकते हैं। यदि 60-65 दिन के बाद भी नाइटरोजन की मांग दिखाई जाती है, तो आप बास्मती धान में करीब 20 किलोगराम नाइटरोजन और इंब्रेड या संकर किस्मों के लिए करीब 30-35 किलोगराम नाइटरोजन की मातरा भी दे सकते हैं। जो धान गेहूं पसल चक्र में शोध हुए हैं, उनसे यह पाया गया है कि उपज में कमी के बिना लीफ कलर चार्ट आधारित नाइटरोजन प्रबंदन से करीब 20-30% नाइटरोजन की बचत होती है और साथ ही जो नाइटरोजन उपयोग दक्षता है उसमें भी बढ़ोतरी होती है।